नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, यदि आप pregnancy प्लान कर रही हैं तो आज के इस वीडियो में मैं ऐसे कुछ खास लक्षण आपको बताऊंगी जो स्पेशली आपके ब्रेस्ट में होते हैं, आपके स्तनों में होते हैं। ये महत्वपूर्ण बदलाव सभी महिलाओं में देखने को मिलता है और ये जैसे ही आप प्रेग्नेंट होती हैं उसके पहले हफ्ता से लेकर अगले 12 हफ्ताओं के बीच में दिखाई देता है। इस पे कई सारे मेडिकल रिसर्चेस भी हो चुके हैं और डॉक्टर भी इन लक्षणों को बिल्कुल 100% सही मानते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स प्रेग्नेंट महिला के शारीरिक रूप से बदलाव जितने ज़्यादा तेज़ी से होते हैं उतनी ही तेज़ी से उनके स्तनों के भीतर भी बदलाव होते रहते हैं, क्योंकि pregnancy के बाद जैसे ही आपकी डिलीवरी होगी आपके बच्चे को फीड कराने के लिए सारे महत्वपूर्ण बदलाव होते हैं। इनमें सबसे पहला और महत्वपूर्ण बदलाव होता है कि आपकी pregnancy जैसे ही कंसीव होती है आपके गर्भाशय में, वैसे ही आपके गर्भाशय से कुछ हार्मोन्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं। ये बढ़ता हुआ हार्मोन शारीरिक रूप से परिवर्तन तो करता ही है, लेकिन सबसे पहला बदलाव आपके स्तनों में होता है। स्तन काफ़ी ज़्यादा भारी हो जाते हैं और स्वेलिंग भी इसमें हो जाती है, यानी सूज जाते हैं। निपल्स में स्पेशली आपको सूजन महसूस हो सकती है, पर्टिकुलर किसी वन साइड निपल में आपको एक झंझनाहट सी फीलिंग हो सकती है इसी सूजन के कारण दोस्तों, क्योंकि निपल बहुत अति संवेदनशील हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा जो है ये सेंसिटिव हो जाते हैं, जिसके कारण अगर हल्का भी हाथ लग गया आपके निपल्स में तो आपको तेज झंझनाहट का एहसास होता है और निपल हैवी होने लगते हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स, जैसे ही आप तेरहवें हफ्ते की pregnancy में पहुंचती हैं तो तेरह हफ्तों से लेकर सत्ताईसवें हफ्ते तक आपके शरीर में निपल्स में और ब्रेस्ट में और भी तेज़ी से बदलाव होते हैं, क्योंकि ब्लड का फ्लो काफ़ी तेज़ी से आपके ब्रेस्ट के अंदर सर्कुलेट होता है, जिसके कारण स्तनों में जो नसें हैं वो काफ़ी विजुअल हो जाती हैं, आपको स्ट्रेच मार्क्स भी दिखाई दे सकते हैं। इसी के साथ साथ निपल के आसपास एरियोला का जो भाग होता है गोल नुमा, वो पहले से ज़्यादा डार्क कलर का दिखाई देगा। वहाँ पे कुछ स्पॉट्स दाने के जैसे भी आपको उभरे हुए से दिखाई दे सकते हैं। निपल हैवी तो हो ही जाते हैं, काफ़ी हैवीनेस होती है, इसका साइज चेंज होता है क्योंकि आकार में बड़ा होने लगता है पहले की तुलना में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बदलाव हैं जो बिना किसी टेस्ट के आप समझ सकती हैं, क्योंकि शरीर सबसे ज़्यादा आप जो है महसूस करती हैं अपना डेली जब आप अपनी pregnancy प्लान करती हैं तो शारीरिक रूप से परिवर्तनों को काफ़ी ज़्यादा समझने की भी कोशिश करती हैं। तो ये स्तनों में जो बदलाव होता है वो आपको विजिबिलिटी से दिखाई देगा काफ़ी ट्रांसपेरेंटली, और ये परिवर्तन महिलाएं बहुत जल्दी समझ भी जाती हैं। और जो निपल में एक टेंडरनेस, एक सोरनेस होता है, वो कई बार एक साइड के निपल में भी होता है। जैसे मेरी फर्स्ट pregnancy में एक साइड के निपल में मुझे टेंडरनेस की प्रॉब्लम थी और मुझे इससे एहसास हो गया था कि pregnancy मेरी कंसीव होने वाली है। इसके साथ ही कुछ और भी स्पेशल चेंजेस आपके बॉडी में दिखाई देंगे जो pregnancy से जुड़े होते हैं, जैसे कि कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है। सुबह सुबह बेड जब आप उठती हैं, छोड़ती हैं, तब उस समय आपको बहुत तेज़ दर्द होगा कमर में, साथ ही साथ बहुत थकावट सी महसूस होने लगती है। लेकिन आज के वीडियो का टॉपिक था कि स्तनों में कौन-कौन से बदलाव होते हैं, तो स्टार्टिंग फेज में जो जो चेंजेस होते हैं वो मैंने काफ़ी आसान शब्दों में आपको समझाने की कोशिश की है। लेकिन दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब pregnancy प्लान करती हैं तो सही समय में करें, और प्रेगनेंसी के लक्षणों को जब आप समझना चाहती हैं तो अपनी बॉडी को आप जिस समय तक एक्सपेक्टिंग डेट है उस समय तक का भी वक्त देना जरूरी है, और उससे वन वीक ऊपर हो जाए, अगर पीरियड्स मिस हो जाए तो भी इन लक्षणों को काफ़ी आसानी से आप समझ सकती हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। आपके सारे जो क्वेश्चंस थे उसके आंसर मिल गए हैं कि आपके ब्रेस्ट में कौन-कौन से बदलाव होते हैं। आप चाहें तो इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है पर्सनल तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं या फिर इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकती हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप मुझे कमेंट करें और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करें। आप इंस्टाग्राम की आईडी को भी मेरी फॉलो कर सकती हैं जो कि POOJA GHAR SANSAR है। वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.